Hello everyone, welcome back to my channel. So जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हो, 27th Kalinga Book Fair 2024 start हो गया है Unit-3 Exhibition Ground में। ये 8 तारीख से स्टार्ट हो गया है और 17 तारीख तक चलने वाला है। दोपहर के 2 बजे से लेके रात को 9 बजे तक bookfair ओपन रहेगा। बहुत बड़ा bookfair लगा हुआ है और जहाँ पे आप लोगों को हरवल मेला देखने के लिए मिलेगा ना, बस उसी के ही साइड में आपको bookfair भी देखने के लिए मिलेगा। उसी सेम ग्राउंड में दोनों साइड में दोनों अलग-अलग मेले को आप लोग एक साथ एक्सप्लोर कर सकते हो। यहाँ पे काफ़ी कुछ अलग-अलग तरह के बुक्स आपको मिल जाएंगे, जैसे नॉर्मली bookfair होता है आप सबको पता होगा। स्टडी रिलेटेड तो बहुत सारे बुक्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे ये dictionary of synonyms and antonyms. इन सब के अलावा आप लोग यहाँ पे बच्चों के लिए काफ़ी कुछ किताबें वगैरह खरीद के ले जा सकते हो एंड कॉम्पिटिटिव के लिए मिल रहा है, जर्नल्स मिल रहे हैं यहाँ पे, बहुत सारे नॉवेल्स हमने यहाँ पे देखा। तो आप अपने एजुकेशन बैकग्राउंड के हिसाब से यहाँ से बुक ले जा सकते हो। काफ़ी कुछ ऑप्शंस मुझे इस बार bookfair में देखने के लिए मिले। देन यहाँ पे मैथमेटिक्स का भी काफ़ी कुछ हमने बुक्स देखे, जैसे ये फॉर्मूला वाला एंड हैरी पॉटर का बुक्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। हैरी पॉटर हम सब ने देखा है, सबको इसके स्टोरी के बारे में पता है। बुक अगर लेना चाहते हो तो ले सकते हो। mythologicalbooks भी यहाँ पे काफ़ी कुछ ऑप्शन में आपको मिल जाएंगे, आप अपने अकॉर्डिंग चूज करके ले जा सकते हो। एंड हिंदी में भी मिल जाएगा, इंग्लिश में भी है और ओडिया में भी है। और अश्नीर ग्रोवर को तो आप सबने शार्क टैंक इंडिया में देखा ही होगा और उनके दोगलापन के बारे में भी आपको पता होगा। तो उनका एक बुक है जो कि बहुत ही ज़्यादा वायरल है यहाँ पे bookfair में। जो भी सारे स्टॉल्स हमने घूमा वहाँ पे अश्नीर ग्रोवर का दोगलापन बुक हमें दिखा। तो अगर आपको चाहिए वो वाला बुक आप लोग लाके पढ़ सकते हो। देन बच्चों के लिए बहुत सारे सुंदर सुंदर इंटरेस्टिंग स्टोरी बुक्स वगैरह भी आप लोग यहाँ से ले जा सकते हो। हमारे उड़िया राइटर्स फकीर मोहन सेनापति एंड प्रतिभा राय जी का भी बुक्स आप लोग यहाँ से ले जा सकते हो। अगर आपको इंडिया के सांस्कृतिक परंपरा के बारे में जानना हो या फिर हमारे खोरधा फेमस पाइका अखड़ा के बारे में जानना हो, पाइको के बारे में जानना हो, तो वो सारा कुछ बुक्स आप लोग यहाँ से ले जा सकते हो। Mother Teresa, Swami Vivekananda, Jawaharlal Nehru, Lal Bahadur Shastri, doctor Ambedkar, Madhusudan Das and Gopabandhu Das के बारे में भी बहुत सारे बुक्स अवेलेबल हैं जो कि आप लोग पढ़ सकते हो। बच्चों के लिए जैसे मैंने बताया कि इंटरेस्टिंग बुक्स मिल जाएंगे, जैसे पापा करके ये बुक था, मुझे बहुत अच्छा लगा। देन अगर मॉर्निंग एंड इवनिंग के बारे में कुछ डिफ्रेंशिएट करके बच्चों को समझाना चाहते हो तो ये सारे बुक्स ले जा सकते हो, क्योंकि पिक्चराइज किया गया है तो बच्चों को समझने में ईजी रहेगा। स्टोरी बुक्स भी ले जा सकते हो यहाँ से। एंड ये है स्टॉल नंबर 53, जहाँ पे आप लोग, अ, 200 रुपीज़ देके सब्सक्रिप्शन ले सकते हो नेशनल बुक ट्रस्ट में, और वहाँ पे काफ़ी कुछ बुक्स के ऑप्शंस भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे बहुत सुंदर सुंदर बुक्स हमने देखा, जैसे कि the code of life, like genetics के ऊपर एक है। जैसे कि जेनेटिक्स मेरा बैकग्राउंड है इसीलिए मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड थी। अगर आप लोगों को ये सारे साइंस रिलेटेड बुक्स चाहिए तो आप लोग ले जा सकते हो। यहाँ पे डिजीज़ के ऊपर भी है, like cancer, diabetes, medicinal plants, इन सब के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो वो सारे बुक्स भी अवेलेबल है। पंचतंत्र का बुक्स काफ़ी कुछ ऑप्शंस है। यहाँ पे एक बुक मुझे बहुत अच्छा लगा। अभी रिसेंटली कोविड नाइन्टीन के टाइम पे वैक्सीनेशन हुआ था सबका, और वैक्सीन हमें क्यों लेना चाहिए उस सब के बारे में डिस्क्रिप्शन उसमें दिया गया है। आप लोग वो ज़रूर दिखाना, पढ़ाना अपने बच्चों को।
देन यहाँ पे ना कुछ साइंस रिलेटेड अगर कुछ बेसिक चीज़ें अपने स्टूडेंट्स को, बच्चों को पढ़ाना है तो ये बुक बहुत अच्छा है। वैसे physical science, chemical science, biological science, environmental science, ये सारे कुछ बुक्स आपको यहाँ पे ऐसे मिल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि ओनली इंग्लिश ही लेना है आपको, उड़िया ग्रामर एंड ऐसे के बहुत सारे बुक्स यहाँ पे अवेलेबल थे जिसको आप लोग ले जा सकते हो। देन ये वाला बुक तो आप सबने पढ़ा होगा बचपन में, और ये पंचतंत्र का काफ़ी कुछ कलरफुल बुक्स मुझे दिखे। एक्चुअली पंचतंत्र पहले टीवी में आता था, अभी तो पंचतंत्र टीवी में आता नहीं है, लेकिन वो बहुत ही सुंदर सुंदर लेसन सिखाता था बच्चों को, तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग था। देन, uh, इधर आप लोग हैंड राइटिंग्स भी ले जा सकते हो। स्कूल में हैंड राइटिंग तो हम लिखते थे, अभी पता नहीं स्कूल में हैंड राइटिंग दिया भी जाता है कि नहीं। हैंड राइटिंग का काफ़ी कुछ बुक्स आपको यहाँ पे मिलेगा। देन यहाँ पे ए टू जेड आप, अ, बच्चों को वर्ड सिखा सकते हो, उसके साथ हैंड राइटिंग प्रैक्टिस करवा सकते हो। कलर बुक्स बहुत सारे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे ना सारे एज ग्रुप के लिए बुक्स अवेलेबल हैं, जितना मैंने यहाँ पे स्टडी किया। यहाँ पे टेबल्स के भी बुक्स हैं। टेबल्स के बुक्स तो ज़्यादा हम लोग यूज़ नहीं करते थे, लाइक हमें तो टेबल्स ऐसे ही याद करने के लिए बोला गया था। लाइक दोगलापन अगेन हमें दिख गया। स्पेस रिलेटेड बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे अगर चाहिए अपने बच्चों के लिए, स्पोर्ट्स के लिए, साइंस, ह्यूमन बॉडी, इन सब के ऊपर पूरा इंसाइक्लोपीडिया यहाँ पे मिलता है, तो वो सारे बुक्स आप लोग ले जा सकते हो। ये बुक मुझे बहुत अच्छा लगा, the power of your suspicious mind, जो कि सारे यंगस्टर्स को चाहिए। ऐसे बहुत सारे लाइफ लेसन वाले बुक्स मुझे दिखे जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थे, like good vibes, good life, attitude के ऊपर एक था। एंड यहाँ पे द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया वो भी था, जैसे मैंने बताया पॉलिटिक्स के ऊपर काफ़ी कुछ बुक्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जो लोग कॉम्पिटेटिव के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर, अ, लॉ रिलेटेड कुछ पढ़ाई कर रहे हैं तो उन सब के लिए भी काफ़ी कुछ ऑप्शंस यहाँ पे बुक्स के मिल जाएंगे। मेंटल मैथ्स का एक बुक मुझे दिखा। हमारे स्कूल में एक सब्जेक्ट हुआ करता था मेंटल एबिलिटी, जिसमें हमें ट्रिकी ट्रिकी मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करने होते थे, तो उसी तरह का कुछ बुक था। देन ह्यूमन बॉडी के ऊपर भी बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग चीज़ें आप लोग दिखा सकते हो अपने बच्चों को। यहाँ पे कट एंड पेस्ट का भी एक देखा मैंने, फ्रूट के बारे में या फिर एनिमल्स के बारे में कुछ भी आप लोग अगर सिखाना चाहते हो तो यहाँ पे कट पेस्ट का एक बुक मिल जाएगा। देन ग्रैंडपा स्टोरीज, यहाँ पे काफ़ी सुंदर सुंदर स्टोरीज के बुक्स आपको मिल जाएंगे। देन हमने देखा ऑपोजिट वर्ड्स अगर आप सिखाना चाहते हो ना, ये पूरा पिक्चर के साथ दिखाया गया है तो इजी रहेगा बच्चों को एनालाइज करने में, समझने में। तो ऐसे बहुत सारे बुक्स थे, स्टोरीज थे, कैरेक्टर बिल्डिंग कैसे करना है वो था, एडवेंचर रिलेटेड कुछ कुछ स्टोरीज थे, तो बहुत सारे चीज़ें आप लोग यहाँ से ले जा सकते हो। देन ये ए के मिश्रा का एक बहुत बड़ा सा स्टॉल लगा हुआ है, जहाँ पे आप लोग जाओगे तो आपको हर चीज़ के लिए बुक्स मिल जाएंगे। मतलब जब हम लोग यहाँ पे गए ना तो हमने देखा कि यहाँ पे तो काफ़ी कुछ ऑप्शंस है, तो हमें ये स्क्रैप बुक वाला एक छोटा सा स्टैंड दिख गया जिसमें स्क्रैप बुक भी था और ये डॉट डॉट का कुछ था, बच्चों के लिए ही है। यहाँ पे राइम्स वगैरह मिल जाएगा बहुत हिंदी एंड इंग्लिश में। dictionary का एक पूरा सेक्शन आपको ऐसे मिल जाएगा, हर तरह की dictionary यहाँ पे है। एक आप सबको यहाँ पे दिख रहा होगा कि पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए पर्टिकुलर dictionary यहाँ पे आपको मिल जाएगा, तो बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। ये ए के मिश्रा वाला जो स्टॉल है वहाँ पे ही अवेलेबल था। उड़िया बुक्स यहाँ पे आपको भर भर के मिलेगा, अगर आपको चाहिए उड़िया बुक्स तो यहाँ पे ले जा सकते हो। श्रीमद् भगवत गीता भी यहाँ पे बहुत सारे अवेलेबल्स हैं, यहाँ पे लोग पढ़ भी रहे थे, जो आपको अच्छा लगे वो आप ले जा सकते हो।
इंग्लिश या फिर हिंदी या फिर ओडिया एसे राइटिंग वगैरह अगर ये सारा कुछ चीज़ें सीखना है या फिर राइटिंग स्किल आपको बढ़ाना है, यहाँ पे कुछ बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। बच्चों के लिए ऐसे आप लोग बोर्ड्स ले जा सकते हो पढ़ाने के लिए, कलर्स दिखाने के लिए, टेबल्स के भी बोर्ड्स मिल रहे थे, ऑपोजिट के बोर्ड्स मिल रहे थे। तो ऐसे सुंदर सुंदर चीज़ें आप लोग यहाँ से ले जा सकते हो। एंड यहाँ पे ना कंपैरेटिवली कम प्राइस में आपको मिलेगा। प्लस टू बुक्स यहाँ पे बहुत सारे थे एंड कम्पिटेटिव के लिए जैसे मैंने बताया यहाँ पे बहुत सारे कम्पिटेटिव एग्जाम के अंडर जो भी सारे एग्जाम्स आते हैं सारे बुक्स इधर अवेलेबल। स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए अगर कुछ एग्जाम दे रहे हो, नीट का एग्जाम दे रहे हो, नेट एग्जाम दे रहे हो, कैट एग्जाम दे रहे हो, सबके लिए बुक्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एस्ट्रोलॉजी रिलेटेड यहाँ पे काफ़ी कुछ बुक्स मुझे दिखा, अगर आपको ज्योतिषी करने में मन हो तो ये ले जा सकते हो। बानी का आपको पता होगा कम्पिटेटिव के लिए कोचिंग सेंटर है Bhubaneswar में, उसका एक स्टॉल लगा हुआ है। Then हम जो व्रत वगैरह करते हैं पूजा पाठ के लिए, उसके मंत्र के लिए बहुत सारे बुक्स हैं यहाँ पे। ये सारा कुछ अगर चाहिए तो ये भी आप लोग अपने घर के मम्मियों के लिए ले जा सकते हो। तो हर एज रिलेटेड बुक्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। 2025 का कैलेंडर्स भी आ गया है, जल्दी से आओ और ये लेके जाओ क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है कैलेंडर्स। Then ऐसे ही स्टॉल्स आपको दिख जाएगा, काफ़ी कुछ स्टॉल्स है, घूमते घूमते टाइम तो लग ही जाएगा। बुक्स के अलावा आप लोग यहाँ पे आरपीआरसी का एक स्टॉल देख सकते हो जहाँ पे ट्यूबरकुलोसिस रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगा। यहाँ पे दक्षिण भारत हिंदी प्रचार के एक स्टॉल लगा हुआ था। Then यहाँ पे जनगणना का एक स्टॉल लगा हुआ है कि जनगणना कितना इंपॉर्टेंट है और हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिला है, ट्राइब्स हमारे उड़ीसा में कितने हैं, तो ये सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे विथ बुक्स। नॉवेल्स के लिए आप लोग यहाँ पे डेफिनेटली आना, काफ़ी अच्छे अच्छे नॉवेल्स मिल जाएंगे। Then when, how, where, who, about and whom, ये सारे कुछ क्वेश्चंस के आंसर आपको यहाँ पे बुक्स में मिल जाएंगे अगर किसी चीज़ें के बारे में जानना चाहते हो। ये वाला स्टॉल बहुत इंटरेस्टिंग था। एक्चुअली यहाँ पे जाके आपको पता लगेगा कि आप लोगों के पास क्या क्या राइट्स है जिसके ऊपर आप लोग अपना आवाज़ उठा सकते हो, कौन से कौन सी चीज़ों के ऊपर आपको अवेयरनेस बढ़ाना चाहिए, ये सारा कुछ यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। जैसे कि बिल लेना है, एक्सपायरी डेट देखना है या फिर कहीं पे ज़्यादा पैसा नहीं देना है, ये सारा कुछ चीज़ें आपको जानना चाहिए। यहाँ पे मुझे कुछ इंटरेस्टिंग बुक मार्क्स दिख गए जिसके ऊपर कोटेशन लिखा गया था, सुंदर सुंदर पिक्चर्स किए गए थे एंड uh, बहुत अच्छा रहेगा। उसके अंदर मैग्नेट भी था, तो ये बहुत अच्छा लगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के लिए ले जा सकते हो। एंड अगर दो लाते हो तो हंड्रेड रुपीज़ यानी कि पर पीस फिफ्टी रुपीज़ का आपको ये पड़ जाएगा। एंड this particular stall में ना आपको पचास पचास रुपये में बहुत सारे बुक्स मिल जाएंगे, ऑफर लगा हुआ था। एक्चुअली बहुत सारे ऐसे स्टॉल्स आपको दिख जाएंगे जहाँ पे आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट का ऑफ भी मिल जाएगा। bookfair आने का यही फ़ायदा होता है, बुक स्टोर से ज़्यादा ऑफर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, बहुत सारे डिस्काउंट मिल जाएंगे एंड अच्छे अच्छे बुक्स मिल जाएंगे। तो ये सारे कुछ चीज़ें आप लोग bookfair आके ले जा सकते हो अपने घर। और काफ़ी बड़ा bookfair है जैसे कि मैंने बताया, तो आपको डेफिनेटली विजिट करना चाहिए अपने बच्चों के साथ, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। यहाँ पे तो बहुत मोटे मोटे बुक्स भी देखे हमने, लाइक हमने जितना पढ़ा है उससे भी ज़्यादा मोटा था, पता नहीं कौन पढ़ता है उसको। यहाँ पे ना आपको ऐसे पेन स्टॉल या फिर बच्चों के लिए कुछ बोर्ड गेम्स वगैरह लेना चाहते हो तो एक अच्छा स्टॉल है। एक्चुअली फर्स्ट डे गए थे तो स्टॉल पूरा कम्प्लीटली लगा नहीं था, तो आप लोग जब जाओगे तो पूरा कंप्लीट हो गया होगा। यहाँ पे काफ़ी कुछ ऑप्शंस थे ऐसे बोर्ड गेम्स के, लूडो, चेस, ये सारा कुछ, बिजनेस, ये सारे कुछ गेम्स आप लोग ले जा सकते हो। काफ़ी अच्छा गेम्स है। आजकल तो आउटडोर बच्चे खेलने जाते नहीं हैं, तो इंडोर के लिए यही सही। ये कुछ वाइब्रेशन गन काइंड ऑफ था एंड रिमोट कंट्रोल वाला भी टॉयज़ आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पे ना बहुत सारे ऑफिस रिलेटेड चीज़ें भी आपको मिल जाएंगे। ऑफिस मतलब ये लेदर वाला फाइल वगैरह आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो आप लोग डेफिनेटली विजिट करना वो वाला स्टॉल। महालक्ष्मी बुक स्टोर, इधर भी आपको सारे तरह के बुक्स मिल जाएंगे। देन ये सोलर रूफ का भी एक स्टॉल लगा हुआ है जो कि कम्प्लीटली ओपन नहीं था। बेकर्स हाउस का भी एक स्टॉल लगने वाला था, जागृति बेकर, ये था संवाद की तरफ से एक स्टॉल। देन हमने यहाँ पे सनशाइन हॉस्पिटल का भी एक देखा एंड AIPH यूनिवर्सिटी, इसका भी एक स्टॉल लगा हुआ है। देन इसके साइड में हमें ऐसे मैजिक रिलेटेड बुक्स अगर आप लेना चाहते हो तो मिल जाएगा। ये पूरा मैजिक रिलेटेड बुक्स के लिए ही था, तो आप लोग पूरा स्टॉल विजिट कर सकते हो। देन उसके ही बाजू में हमें ये एक विजुअल देखने के लिए मिला, जय जगन्नाथ इसका टाइटल था। ये ना इनके यूट्यूब चैनल पे एंड पोगो चैनल पे चलने वाला है, तो आप लोग भी ये एनिमेटेड जय जगन्नाथ का सीरीज देख सकते हो अपने बच्चों के साथ। देन यहाँ पे ऐसे फायर डॉग का भी एक स्टॉल लगा हुआ था। ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, तो डेफिनेटली विजिट कीजिए। यहाँ पे ना एक छोटा सा स्टेज भी बनाया गया है जहाँ पे इनाग्रेशन सेरेमनी चल रहा था, तो हमने उसको भी थोड़ा रिकॉर्ड किया। एंड ये शिशु महोत्सव भी था, तो जो भी सारे बच्चे इसमें पार्टिसिपेट किए हुए थे उनको प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूट भी किया जा रहा था। तो ये सारे कुछ चीज़ देख के हम लोग वहाँ से रिटर्न आ गए थे। आप लोग भी जल्दी जाइए कलिंगा बुक फेयर, बट उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक करना, बहुत सारा प्यार देना, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करना। आप लोगों ने मेरे हर्बल वीडियो को भी काफ़ी ज़्यादा प्यार दिया है, तो उसके लिए thank you so much. And uh, हम लोग बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग जाइए, घूमिए, बुक्स पढ़िए, इंजॉय कीजिए बुक फेयर। Bye bye.